आप देख सकते हैं ये लकड़ी हमारा जैन भर देता है और इधर से भी वो लकड़ी लगाना है इस प्रकार से आपको दिखाता हूँ। ये आप देखिए, आप देख सकते हैं ये हमारा इसी प्रकार से आपको लकड़ी को बनाना होगा। आप देख सकते हैं तभी हमारा तार अंदर की ओर जाएगा। आप ये ध्यान रखिएगा कि ये लकड़ी कैसे बनेगा। हमको बस जैन क्लियर रहना चाहिए, तभी ये हमारा कॉइल बंधाएगा। और सिक्स प्लस सिक्स जो हाई स्पीड कॉइल होता है वो भी इसी प्रकार से आपको करना होगा। मोटा लकड़ी आपको देना होगा ताकि हमारा उसमें कॉइल का साइज़ बड़ा होता है। और आप देख सकते हैं, आपको तो सेट करना के लिए हम बता दिए हैं, ऐसे सेट होगा। और इस पर एक पेपर लगेगा। मैं पेपर को आप देख सकते हैं, ये इस प्रकार से पेपर आपको काट लेना है। और ये पेपर कैसे लगेगा ये भी मैं बता देता हूँ। ये देखिए, पेपर इस प्रकार से लगेगा, आपको जितना ज़रूरत है ये पेपर के सहारे ये अंदर की ओर जाएगा, बीच में कहीं फंसेगा नहीं। इसी के सहारे ये तार हमारा जाता है और ये कहीं अटकता नहीं है। ये दोनों साइड से ये पेपर लगेगा। उसके बाद मैं आपको ये लगा के दिखाता हूँ। ये सहारे के लिए रहता है नट बोल्ट कि हमारा ये खसके नहीं। और ये आप देख सकते हैं, आपको जितना ज़रूरत है उतना पे आप इसको एडजस्ट कर दीजिए। देखिए, अब मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे लगेगा। ये देखिए, ये इस प्रकार से लगा है और ये पेपर थोड़ा और अंदर की ओर जाएगा। मैं इसको अंदर की ओर कर देता हूँ। देखिए, आपको जितना ज़रूरत है उतना अंदर कीजिएगा। जब हमारा कॉइल जब तेज़ी से आता है तो इसी पे जाता है, यहाँ से हमारा अंदर की ओर खसक के चला जाता है। और इसके बाद इसका तो इतना काम रह गया और इसका काम यहीं पे ख़त्म हो गया। इसके बाद वो मशीन का काम है कि वो तार कैसे इसमें जाएगा। दोस्तों, आप तो डाई आपको बता दिए हैं कि किस प्रकार से बनेगा और किस प्रकार से रोटर में सेट भी होगा। और मैं अगले वीडियो में इसको अच्छी तरह से आपको बांध के दिखाऊंगा कि ये किस कैसे बनेगा और कैसे ये कॉइल इसमें अच्छे तरीके से बंधाता है।